देश भर का लोग प्रिय टीवी शो ये रिष्टा क्या कहलाता है में वर्षा भाभी का खूबसूरत किरदार निभाने वाली आक्ट्रिस पूजा जोशी ने जिस तरह से एक अच्छी बेटी, बहू और मा बन कर अपनी घर ग्रहस्ती सम्हाली और अपनी परिवार के साथ आज भी लोग इन्हें भूल नहीं पाएं हैं लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि फिलहाल शो में ना दिखाई देने वाली वही वर्षा भाभी उर्फ पूजा जोशी आज कहां हैं क्या कर रही हैं और कैसी दिखती हैं शायद नहीं तो इसलिए आज हम आपको इनकी सारी पढ़ाई भी कम्प्लीट हुई थी बात करें इनके आप्टिंग करियर के बारे में तो इने आक्टिंग के प्रति जादा रुची नहीं थी जिसके चलते इन्होंने कुछ सालों तक मोडलिंग की और मोडलिंग करने के बाद तुरंत इन्होंने टीवी पर अपना हाथ आजमा लिया था और खुश किसमती से इन्हें अपना पहला शो ये रिष्टा क्या कहलाता है ही मिल गया जिसमें इन्होंने अक्षरा की दोस्त के साथ साथ एक अच्छी भावी सहेली बहन बहु और मा बन कर जिस तरह से खुद को बखुवी परदे पर पेश किया उसे देख आज भी इनकी तारीफ घर घर होती है इतना ही नहीं इनके बाद इन्होंने एक भी शो में काम नहीं किया क्योंकि दस साल तक ही अपने बेस्ट अभिने के चलते इस शो में बनी रही पर फिलहाली अभी शो से गायब हैं लेकिन इन्होंने अपने करियर को छोड़ा नहीं है पर अगर बात करें इनकी बदले हुए रंग रूप की तो जहां शो में वर्शा के खूबसूरत किरदार में फैंसी सूट, साड़ी, गुजराती, लहंगा और शादी का जोड़ा पहने हुए सोला सिंगार के साथ लंबे खुले स्ट्रेट बाल रखे, काफी गोलू-मोलू और गोरी चिट्टी नजर आई थी, वहीं आज अपनी 33 साल की उम्र में भी काफी यंग, गोरी चिट्टी और पहले से थोड़ी पतली दिखाई देती हैं इसी के साथ आज जीन्स टॉप, लैगी, गाउन, शिर्ट जैसे वेस्टन रसेस कैरी करती हुई थोड़ी छोटी बल की करली बालों के साथ लाइट मेकप में काफी स्मार्ट दिखाई देती हैं लेकिन अगर बात करें इनकी पर्सनल लाइफ की तो इनकी शादी मुंबाई के एक बहुत बड़े बिजनसमैन मनीश अरोडा से 25 नवंबर 2015 में हुई है और उनसे आज इन्हें एक क्यूट सी बेटी रिद्धिमा भी है जिसके साथ आज अपने घर की अच्छी वाइफ और मा बन कर खुशाल जिन्गी बिता रही है तो दोस्तों आप क्या कहना चाहेंगे एक्ट्रस पूजा जोशी के पहले और आज के लुक में डिफ्रेंस को देखकर आप हमें अपनी राय कमेंट करके जरूर बताएं साथ यह सी तमाम वीडियोज को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें